हेलो बच्चों, संस्कृत में आज हम अपना अगला पाठ पाठ दो शुरू करने जा रहे हैं, जिसे संस्कृत में हम कहते हैं द्वितीय पाठ। और इसका नाम क्या है? शठः काकः, यानी धूर्त कौवा। द्वितीय पाठ में हम धूर्त कौवे की कहानी पढ़ेंगे। चलिए अपनी पुस्तक का पेज नंबर 151 निकालिए।
द्वितीयः पाठः, पाठ दो। शठः काकः। शठः यानी शठः का अर्थ होता है चतुर चालाक, काकः यानी कौवा। बच्चों, इस पाठ में हम चालाक कौवे की और एक हिरण की कहानी पढ़ेंगे। अब यहाँ लिखा है लोट लकार। लोट लकार का क्या अर्थ होता है? लोट लकार का अर्थ होता है कि ऐसे शब्दों का प्रयोग इस पाठ में है जिससे आज्ञा, प्रार्थना या निवेदन किया जाता है। उन शब्दों को हम लोट लकार शब्द कहते हैं। तो चलिए हम अपनी कहानी शुरू करते हैं। हरिणः काकः च मित्रे स्तः। हरिणः यानी हिरण, काकः यानी ये कौवा। हिरण और कौवा दोनों मित्र हैं। तौ स्वयं कृषि कार्याय तत्परो स्तः, यानी वो लोग कृषि कार्य करने के लिए, फसल उगाने के लिए तैयार हुए। अब हिरण कहता है आगच्छ मित्र, आगच्छ मित्र यानी मित्र आओ। बीजान व पावह, व पावह यानी बोना, बीजान यानी बीज। चलो मित्र आओ, हम इस खेत में बीज बोते हैं। अब कौवा क्या जवाब देता है? एषः आगच्छामि, यानी वो कह रहा है कि ये आया, अभी आया। अगर आपको कोई बुलाता है तो आप बोलते हैं कि अभी आया। तो वो क्या कह रहा है? एषः आगच्छामि यानी अभी आया। मम काकी यानी मेरी पत्नी, अस्त्र नास्ति, अत्र नास्ति यानी अभी यहाँ पर नहीं है, मेरी जो पत्नी है वो यहाँ नहीं है। जब वो आ जाती है तो मैं आता हूँ। त्वम चल, तुम चलो, मैं तुम्हारे पीछे पीछे आता हूँ। मेरी पत्नी नहीं है, वो आएगी तब मैं आता हूँ। तो इस धूर्त चालाक कौवे की यहाँ पर चालाकी से उसने क्या करा, हिरण को अकेले ही काम करने के लिए भेज दिया। अब हिरण ने क्या किया, यहाँ पर पूरे खेत में ये बीज बो दिए। अब आगे देखिए, मित्र काक चल सस्यम सिंचावह। मित्र कौवा, मित्र कौवा, चलो हम सस्यम यानी फसल, सिंचावह यानी सींचते हैं, पानी देते हैं। तो चलो मित्र, हम अपनी फसल को पानी देते हैं, क्योंकि मैंने बीज बो दिए हैं और थोड़ी थोड़ी फसल उगना शुरू हो गई। तो अब तुम आओ और हम पानी देते हैं। अब इसका जवाब सुनिए, क्या चालाकी करता है। त्वम सिंच अहम व्याघम पश्यामि। त्वम यानी तुम, सिंच यानी तुम सींचो, तुम पानी दो। अहम यानी मैं, व्याघम यानी शिकारी, पश्यामि यानी देखता हूँ। एक काम करो, तुम फसल को पानी दो, मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ बैठे बैठे शिकारी को देखता हूँ। व्याघम यानी शिकारी, शिकारी क्या करता है, जानवरों को पकड़ता है। तो चतुर कौवे का ये मतलब था कि तुम अपना काम करो, मैं शिकारी को देखता हूँ, यदि वो आ जाएगा तो मैं तुम्हें इशारा कर दूंगा और तुम यहाँ से भाग जाना, नहीं तो शिकारी तुम्हें पकड़ लेगा। उसकी चालाकी से उसने उसे ऐसे मूर्ख बनाया। चलिए पेज नंबर 152 निकालिए। आगच्छ सस्यम लूनिवह। अब उसने पानी भी दे दिया हिरण ने। उसके बाद अब फसल बड़ी हो गई है तो हिरण ने फिर बुलाया कि चलो आओ, फसल उग गई है, अब हम काटते हैं। लूनिवह यानी काटना, सस्यम यानी फसल, अभी हमने पहले पढ़ा इस शब्द को। आगच्छ यानी आओ, तो आओ मित्र, हमारी फसल बड़ी हो गई है, अब हम इसे काटते हैं। अब देखिए धूर्त कौवा क्या जवाब देता है। अहम वृक्षतः एव सिंहम पश्यामि। अब उसने क्या चालाकी से जवाब दिया कि एक काम करो, मैं यहाँ वृक्ष पर बैठा हूँ, मैं सिंह को देखता हूँ कि सिंह नहीं आ जाए, क्योंकि हम दोनों यदि फसल काटने में व्यस्त रहे तो मैं तो उड़ जाऊंगा, यदि सिंह की मुझे पदचाप सुनाई दी या मुझे आहट सुनाई दी, लेकिन तुम हिरण हो, तुम उतना तेज नहीं भाग पाओगे और जल्दी से सिंह की पकड़ में आ जाओगे। इस तरह से चालाकी करते हुए उसने कहा अहम वृक्षतः एव सिंहम पश्यामि, यानी मैं वृक्ष पर बैठकर तुम्हारे लिए सिंह की, सिंह से तुम्हारी रक्षा करूंगा, जैसे ही सिंह आएगा मैं तुम्हें बता दूंगा, तुम फसल काटो। इसका ये मतलब हुआ कि तुम फसल काट लो, मैं तो यहीं बैठा हूं और मैं यहाँ से बैठे बैठे शेर को देखूंगा, यदि आ जाएगा तो मैं तुम्हें बोल दूंगा। अब कौवे ने न तो बीज बोए, न फसल को पानी दिया और न ही फसल को काटने के लिए तैयार हुआ। अब अगला देखिए। अहो बहु अन्नमस्ति।
यानी हिरण ने कहा कि बहुत सारी फसल हो गई है, ये तो बहुत अच्छी बात है, बहुत ज्यादा फसल उगी है। अब कौवे की चालाकी देखिए, जब सब कुछ अकेले हिरण ने किया तब तो उसने जरा भी हिस्सा काम में नहीं बटाया, लेकिन जब फसल कट गई तो अपना हिस्सा बताने के लिए वो कह रहा है अर्धम अन्नम ममास्ति, यानी अर्धम यानी आधा, अन्नम यानी अन्न, जो भी फसल है वो अन्न, ममास्ति यानी मेरा है। उसने कहा इसमें से आधा हिस्सा तो मेरा है। तो अब हिरण को गुस्सा आया। हिरण ने सोचा कि इसने कुछ भी काम नहीं किया, लेकिन ये आधा हिस्सा क्यों लेगा। तब उन दोनों ने फैसला किया कि हम जंगल के राजा शेर के पास जाएंगे न्याय के लिए। अब पढ़िए यहाँ पर क्या लिखा है, तदा यानी तब, तो यानी दोनों, तो शब्द आपको याद है, तो यानी दोनों। न्यायार्थम सिंह समक्षम गच्छतः, न्यायार्थम यानी न्याय के लिए, सिंह समक्षम यानी सिंह के सामने, समक्षम यानी सामने, गच्छतः यानी गए। तब दोनों, जब उन दोनों का आपस में झगड़ा हुआ, हिरण ने मना किया कि तुम्हारा हिस्सा तो हो नहीं सकता है, तो वो दोनों सिंह के समक्ष गए। अब यहाँ पर सिंह ने क्या किया, हिरण और कौवे की दोनों की बात सुनी और अपना निर्णय सुनाया। हे काक तव भाग न अस्ति। अब शेर ने सही सही फैसला लेते हुए कहा कि हे कौवे, इसमें तुम्हारा भाग तो है ही नहीं। क्यों? यह वपति सह एव स्वामी भवति, जो बोता है वही उसका स्वामी होता है। यानी फसल उसने बोई हिरण ने, फिर उसको पानी उसने दिया, फिर उसकी कटाई उसने की, और जब पूरा सब कुछ काम हो गया तब तुम आए हो कि आधा अन्न तुम्हारा है, तो ऐसा नहीं हो सकता है। जो बोएगा वही काटेगा और वही उसका स्वामी होगा। तो बच्चों, इस तरह से सिंह ने सही न्याय दिया और कौवे को वहां से भगा दिया कि इसमें तुम्हारा कोई भाग नहीं है। तो इस तरह से कौवे की चालाकी, शुरू में तो उसने बहुत चालाकी की, लेकिन यदि हिरण यहाँ भी उसकी बात मान लेता तो उसको आधा हिस्सा देना पड़ता। लेकिन हिरण ने भी चतुराई की और कहाँ गया, सिंह के पास। सिंह ने सही फैसला सुनाया कि जो बोता है वही उसको काटता है और वही उसका स्वामी भी होता है। तो बच्चों, आपको ये कहानी अच्छी लगी होगी।